हेलो दोस्तों आप सकता स्वागता आज कि हमारे एक और नई वीडियो में आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तों ओमेगा सिल्की स्ट्रीम इवी थ्री विलर ओटो को अगर अगर आपको इसकी नई कैस प्राइस क्या देखने को मिलेगी अगर आपका वजट कम है और आपको कराने सोटो को फाइनस पे तो सिकम से कम डाउन पेमेंट क्या कर सकते हैं लोन अमाउंट क्या होगी महीने की EMI क्या देनी होगी इस सभी बाते आपको वीडियो में बताएंगे तो प्लीज वीडियो में बने रहें विडियो को लाइक करें चैनल को सिस्क्राइब करें तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस ओर्टो के कैस प्राइस के बारे में एक सोर्म प्राइस आपको 3,44,000 रूपे ओन रूड प्राइस की बात करें तो ओन रूड प्राइस में हमने आर्टियो इंसोरस और अधर चार्ज को एड़ करने के बाद ओन रूड प्राइस को निकाला है ओन रूड प्राइस आपको 3,05,000 रुपे देखने को मिल जाती है दोस्तों तो दोस्तों ये तो बात हुई इस ओटो के कैश प्राइस के बारे में जानकारी अब बात करते हैं दोस्तों इसके फाइनस के प्लान के ऊपर अगर आपका वजट कम है और आप करते हैं डाउन पेमेट एक लाख रुपे गी तो इसकी लोन अमाउंट आपको 2,05,000 रुपे निकल गए आती है दोस्तों अगर आप कराते कमपनियां बैंक से फाइनस और रहता है रेट ओफ इंटरस्ट 8,5% और लेते हैं टाइम अगले चार साल की लोन अमाउंट को कम्प्लेट करने के लिए तो इसकी महीने की EMI आपको 6,532 रुपे पर मन निकल के आती है दोस्तों तो दोस्तों ये बात हुई हमारे पहले प्लान के बारे में अब बात करते हैं दोस्तों हमारा दूसरा प्लान जो हमने लिया है 5 साल के लिए अगर आप कराते काड़ी को फाइनस पे तो आप किसी पर मन की EMI 5,470 रुपे पर मन निकल के आती है दोस्तों तो दोस्तों आज किस वीडियो में हमने आपको ओमेगा सिलकी स्ट्रेम एवी थ्री विलर ओटो के कैश प्राइस स्पैसिकेशन फाइनस की प्लान की जानकारी दी है दोस्तों अगर आप भी चाते किसी गाड़ी वाइक के बारे में जानना किस लोकेशन और कितरे डाउन पेमेंट पे जानना चाते हैं तो आप आमें नीचे वीडियो में कमेंट कर सकते हैं हम आपके कमेंट कर इप्लाइए करने पूरी कोशिस करेंगे तो आपको ये वीडियो कैसे लगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यावाद फ्रेंड्स